हौसले जिनके बुलंद होते हैं, उड़ान उनकी आसमान से भी ऊंची होती है। देश के यशस्वी प्रधानमंत्री Narendra modi जी के नेतृत्व में फ्यूचर रेडी इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्माण देश की प्राथमिकता रहा है। पिछले सात सालों में देश की विकास यात्रा के रूप में सिविल aviation sector ने अभूतपूर्व प्रगति की है। ये संकल्पबद्ध नेतृत्व का ही परिणाम है कि आजादी से लेकर वर्ष दो हज़ार चौदह तक जहां देश में केवल चौहत्तर एयरपोर्ट थे, वहीं पिछले सात सालों में चौरासी प्रतिशत की वृद्धि हुई और आज बासठ नए एयरपोर्ट के साथ कुल एक सौ छत्तीस एयरपोर्ट संचालित हैं। सिविल एविएशन इंफ्रास्ट्रक्चर के विकास के लिए सत्रह हजार छह सौ करोड़ रुपए से नए एयरपोर्ट, टर्मिनल भवन और वाटर एरोड्रोम का निर्माण कराया गया, जिससे देश के सुदूर क्षेत्र और नए राज्य भी भारत के एविएशन मैप पर आ गए हैं। नए अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डों का निर्माण होने से भारत विदेशी निवेशकों के लिए पसंदीदा देश बन गया। आवागमन सुगम होने से पर्यटन को बढ़ावा मिल रहा है। उड़ान योजना के अंतर्गत आज देश के टीयर थ्री शहरों में रहने वाले सामान्य जन भी हवाई यात्रा द्वारा देश विदेश से जुड़ गए हैं।
यहां उत्तर प्रदेश में भी कनेक्टिविटी लगातार बढ़ रही है। यूपी के अलग अलग अंचलों में हवाई मार्ग से कनेक्टिविटी बहुत जल्द बहुत मजबूत हो जाएगी।
पलायन और भ्रष्टाचार वाली पहचान का दंश झेल रहे प्रदेश की कमान माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने संभाली। व निवेश और ईज ऑफ लिविंग के लिए जरूरी कनेक्टिविटी को प्राथमिकता देते हुए सड़क, मेट्रो, एयर जैसे क्षेत्रों में रिकॉर्ड विकास कार्यों की शुरुआत की। वर्ष दो हज़ार सत्रह से पहले उत्तर प्रदेश में मात्र छह एयरपोर्ट क्रियाशील थे। आज उत्तर प्रदेश में तीन इंटरनेशनल एयरपोर्ट सहित कुल नौ एयरपोर्ट क्रियाशील हैं और चौथा इंटरनेशनल एयरपोर्ट jewar नोएडा व पांचवा इंटरनेशनल एयरपोर्ट अयोध्या में बनने जा रहा है। इसके अलावा दस एयरपोर्ट का निर्माण मिशन मोड में चल रहा है, जिनमें से पांच एयरपोर्ट मार्च दो हज़ार बाईस तक तैयार हो जाएंगे। आज माननीय प्रधानमंत्री जी द्वारा देश के सबसे बड़े airport Noida international greenfield airport Jewar का शिलान्यास किया जा रहा है, जो माननीय प्रधानमंत्री जी के विजन के अनुरूप देश की कनेक्टिविटी के विकास में नया अध्याय जोड़ेगा। इसके साथ ही उत्तर प्रदेश देश में सर्वाधिक पांच इंटरनेशनल एयरपोर्ट वाला राज्य बन जाएगा। कुल तीस हजार करोड़ की लागत से बनने वाले इस एयरपोर्ट के पहले चरण में चार हजार छह सौ करोड़ रुपए की लागत से तीन हजार तीन सौ एकड़ भूमि पर दो रनवे का निर्माण किया जाएगा।
दूसरे चरण में पांच हजार आठ सौ हेक्टेयर में पांच रनवे और एक मेंटेनेंस भवन विकसित किया जाएगा। ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट देश की राजधानी दिल्ली के परिक्षेत्र में दूसरा इंटरनेशनल एयरपोर्ट होगा। उत्तर प्रदेश और देश की प्रगति को नई गति देने वाले noida international airport का निर्माण मात्र चौंतीस माह में पूरा करने का लक्ष्य तय किया गया है। वर्ल्ड क्लास सुविधाओं और क्षमता वाला अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट दिल्ली, नोएडा, गाजियाबाद, अलीगढ़, आगरा, फरीदाबाद जैसे कई महत्वपूर्ण शहरों और आसपास के क्षेत्रों की करोड़ों की आबादी को लाभान्वित करेगा। नोएडा एयरपोर्ट बनने से हर साल सवा करोड़ से अधिक यात्रियों का आवागमन होगा। भारत में पहली बार integrated multi modal cargo hub की अवधारणा के साथ एयरपोर्ट का निर्माण किया जा रहा है, जिससे लॉजिस्टिक लागत में कमी और समय की बचत होगी और लोकल उत्पाद व फसलों की पहुंच अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में बढ़ेगी। अब न सिर्फ उत्तर प्रदेश और देश को दुनिया के साथ एक नई कनेक्टिविटी मिलेगी, बल्कि उत्तर प्रदेश के साथ पूरा उत्तर भारत ग्लोबल लॉजिस्टिक मैप पर उभरेगा। jewar airport के आसपास एरो सिटी, दस हजार करोड़ रुपए की लागत से film city, medical device park, तीन हजार करोड़ के निवेश से apparel park, multiplex, mall, convention centre, नई औद्योगिक इकाइयां, फसल मंडी एवं Uttar Pradesh defence industrial corridor के अलीगढ़ नोड के निर्माण से पश्चिमी उत्तर प्रदेश की तस्वीर बदल जाएगी। स्थानीय हुनर को भी नई पहचान मिलेगी। पर्यटन विकास एवं सर्विस सेक्टर को बढ़ावा मिलेगा। रोजगार के नए अवसर उपलब्ध होंगे। एक लाख से अधिक लोगों को रोजगार मिलेगा। अर्थव्यवस्था और इंफ्रास्ट्रक्चर के मजबूत होने से उत्तर प्रदेश देश की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनने की ओर अग्रसर है। आज उत्तर प्रदेश माननीय प्रधानमंत्री जी के आत्मनिर्भर भारत के संकल्प और मेक इन india अभियान में योगदान दे रहा है और निवेश की ऊंची उड़ान भर रहा है। सोच ईमानदार, काम दमदार।